उत्रप्रदेश में शादी समारों के अनुमती और महमानों की संघ्या को लेकर मुख्यमंत्री योगी आधित्तिनात ने स्पष्ट निर्देश दिये हैं सीम योगी ने कहा है कि शादी के लिए किसी को भी पुलिस या प्रसाशनिक अनुमती की कोई अविशक्ता नहीं है। प्रदेश में कहीं से भी पुलिस दुर्वेवार की शिकायत आई तो सक्त कारवाई की जाएगी। यही नहीं मामले मेर्दिकारियों की भी जवाब देही तैह होगी। मुख्य मंतरी ने कहा कि लोग केवल सूचना देकर कोईड-19 प्रोटोकॉल और गाइडलाइन्स के सभी निर्देशों का पालन करते हुए विवा समारों का आयोजन कर सकते हैं। यही नहीं मुख्य मंतरी ने समारों के लिए निर्दारित लोगों की संख्या पर भी स्तिती स्पष्ट की है। उन्होंने कहा है कि शादी समारों के लिए निर्दारित लोगों की संख्या में बैंड, बाजा और अन्यकरमचारी शामिल नहीं होंगे। सीम योगी ने पॉलिस महगमे के पेंच भी कसे हैं। सीम ने कहा कि गाइडलाइन्स के नाम पर उत्पीरन बरदाश्ट नहीं होगा। लोगों को जागरुक करें। गाइडलाइन्स का पालन करने के लिए पृत्साहिद करें। कि वो परेशान कर रही है। दरसल इसमें ये भी काइडलाइन थी कि अगर किसी को शादी करनी है तो दो वहने पहले दीम से परमीशन लेनी होगी कि कहां पर वो शादी कर रहे हैं और कितने महमार इसमें शामिल होंगे। इसी के चलते सहलक का सीजन शुरू होते ही। पुलिस पुलिस ने कुछ लोगों को परेशान करना चुरू कर दिया। सीम तक जब इसकी शिकायत पहुंची तो बहुत सक्त लहजे में योगिया अधितनाथ ने साफ किया कि अगर ऐसा होगा तो ठीक नहीं होगा। सीम योगिया अधितनाथ ने कहा है कि अगर शादी के वक्त किया तो उनके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी।